हेलो दोस्तों, जब दो बोर्ड आपस में एक दूसरे की कॉपी करती है तो ऐसे में अगर एक बोर्ड जो है कोई फैसले को जल्दी ले लेता है तो ऐसे में दूसरे बोर्ड के छात्रों को उसका सबसे बड़ा फ़ायदा मिल जाता है। तो वही हुआ है Cbse बोर्ड के छात्रों के साथ, यानी कि Cbse बोर्ड टेन ट्वेल्व के स्टूडेंट्स को लेकर टर्म टू के आपके एग्जामिनेशन को लेकर बहुत ही बड़ी आप लोग के लिए गुड न्यूज़ निकल के सामने आ गई है। यानी टर्म टू के date sheet को लेकर आप लोग के मन में जो सवाल है वो सारे सवाल यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे। और एक सबसे बड़ी आप लोग के लिए गुड न्यूज़ ये है कि आपका टर्म टू की जो date sheet बढ़ रही है, आप लोग के मन में भी सवाल होगा कि हमारा टर्म टू का एग्जाम जो है छब्बीस अप्रैल से स्टार्ट होंगे, तो हमारा एग्जाम जो है कब एंड होंगे, मई के मिड में हो जाएंगे या मई के लास्ट तक चलेंगे। और भी कई सारे सवाल होंगे कि हमारे दो सब्जेक्ट के बीच में, यानी कि दो बड़े सब्जेक्ट के बीच में हमें कितना गैप मिलने वाला है टर्म टू के एग्जामिनेशन में। तो ये सारे सवालों के जवाब जो है आपको पहले ही मिल गए हैं। जैसे कि मैंने आपको कहा कि आप लोग के लिए जो है बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है, तो इस वीडियो में सारे सवालों के जवाब आपको मिलने वाले हैं। तो टर्म टू के date sheet को लेकर आप लोग इंतजार करना बंद कर दीजिए, क्योंकि आप लोग के लिए बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है। सबसे पहले मैं आपके टर्म टू की date sheet को लेकर बता देता हूं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं टर्म टू की date sheet को लेकर भी इंतजार है। तो Cbse बोर्ड टर्म टू की date sheet को लेकर जो नई अपडेट निकल के सामने आ गई है, Cbse बोर्ड के ऑफिशियल सोर्सेस ने बताया Cbse बोर्ड टर्म टू की जो date sheet बन रही है, Cbse बोर्ड जो है टर्म टू की date sheet को इस तरीके से कोऑर्डिनेशन बना रही है ताकि एग्जामिनेशन जो है आपके जेईई मेंस जैसे एग्जामिनेशन जो है आपके जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स है इनके साथ जो है इसकी डेट क्लैश ना हो। यहाँ पे आप लोग पढ़िएगा, इसको लेकर जो है उन्होंने कहा ये सारी चीज़ें जैसे ही हो जाती है उसके बाद जो है एक फाइनल date sheet आपको तैयार करके आपको आने वाले कुछ ही दिनों में आपको अनाउंस करके दे दिया जाएगा, क्योंकि आईसीएसई बोर्ड ने date sheet जारी कर दी है। लेकिन अब हम बात करते हैं आपके लिए गुड न्यूज़ को लेकर, यानी कि टर्म टू की date sheet आने से पहले ही आपको सब कुछ जो है अंदाजा मिल गया है कि किस तरीके से आपके एग्जामिनेशन होंगे, कितना गैप मिलने वाला है। तो ये सब कुछ आपको पहले ही पता चल चुका है। जैसे कि मैंने आपको इस वीडियो में अभी ही बताया कि आईसीएसई बोर्ड ने जो है आपके टर्म टू का यहाँ पे शेड्यूल जारी कर दिया है, यानी date sheet जारी कर दी गई है। और Cbse बोर्ड और आईसीएसई बोर्ड का जो शेड्यूल होता है वो पूरी तरीके से लगभग सेम होता है, बस एक और दो का फर्क होता है, बाकी सब कुछ सेम होता है, क्योंकि ये दो बोर्ड जो है आपस में एक दूसरे को कॉपी करते हुए चलती है। जिसमें बात करें तो यहाँ पे टर्म टू की date sheet को लेकर Cbse बोर्ड ने ऑलरेडी बता रखा है छब्बीस अप्रैल से आपके एग्जाम स्टार्ट होंगे, और आईसीएसई बोर्ड ने भी सेम यही कहा था कि आपके एग्जाम्स को हम अप्रैल से ही स्टार्ट करेंगे। यानी कि बात करें तो Cbse बोर्ड की कॉपी जो है आईसीएसई बोर्ड ने करते हुए आपके टर्म टू की date sheet को यहाँ पे जारी कर दिया, और इससे जो है Cbse बोर्ड के छात्रों को भी अंदाजा मिल गया कि आपके एग्जामिनेशन कब से स्टार्ट होंगे। तो ये जो है आप लोग देख रहे हैं आईसीएसई बोर्ड के छात्रों का date sheet. अब यहाँ से जो है आपको पहले ही अंदाजा मिल जाएगा कि आपकी टर्म टू की Cbse बोर्ड की date sheet किस तरीके से होने वाली है। बस एक या दो का फर्क होगा, बाकी सब कुछ जो है यहाँ पे सेम होगा। तो आईसीएसई बोर्ड की date sheet देखें तो पहले मैं क्लास टेन का आपको दिखाता हूं। तो क्लास टेन की date sheet आप लोग देखेंगे, यहाँ पे इनकी एग्जाम जो स्टार्ट होगी वो आपकी पच्चीस अप्रैल से स्टार्ट होगी, बल्कि Cbse बोर्ड की जो है छब्बीस अप्रैल से स्टार्ट होगी। बस एक या दो का फर्क है, जैसे कि मैं आपको कह रहा हूँ, बाकी सब कुछ जो है Cbse बोर्ड का भी एच इसी तरीके से सेम होने वाला है। तो 25 अप्रैल से इनका एग्जाम स्टार्ट होगा और साथ ही साथ इनका एग्जाम कब तक चलेगा, तो आप लोग के मन में भी सवाल है कि हमारा 26 अप्रैल से एग्जाम स्टार्ट होगा तो हमारा कब तक चलेगा। आईसीएसई बोर्ड का 25 अप्रैल से एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं और इनका आखिरी एग्जाम जो है आपका 20 मई तक चल रहा है। यानी इससे Cbse बोर्ड के छात्रों को भी एक बड़ा अंदाजा मिल गया कि उनके एग्जाम कब तक चलेंगे। तो यानी कि आप लोग के मन में सवाल थे कि हमारे एग्जाम कब तक चलेंगे, तो आपके एग्जाम जो है 26 अप्रैल से स्टार्ट होंगे। तो आईसीएसई बोर्ड के एग्जाम जो है यहाँ पे 20 मई तक चल रहे हैं, तो आपके एग्जाम भी जो है 20 या 25 मई तक जो है अराउंड चलेंगे। यानी कि हम सबसे मैक्सिमम माने तो 25 मई तक आपका एग्जाम चल सकता है। अब हम बात कर लेते हैं गैपिंग को लेकर भी कि दो सब्जेक्ट के बीच में कितना गैपिंग आपको मिलने वाला है। तो आईसीएसई बोर्ड की जो date sheet जारी हुई है इसमें जो है दो सब्जेक्ट के बीच में कितना गैप दिया गया है, यानी दो मेन सब्जेक्ट के बीच में कितना गैप दिया गया है। 25 तारीख को जो है इनका इंग्लिश का पेपर है और साथ ही साथ इनका जो दूसरा है वो हिस्ट्री एंड सिविक्स का है। तो दो सब्जेक्ट यानी कि 25 तारीख को पहला है, वहीं दूसरा जो सब्जेक्ट है यानी कि दूसरा जो न्यू सब्जेक्ट है जो उसका एग्जाम कब है तो इनका 28 तारीख को है, यानी कि अराउंड जो है दो दिन का गैप बीच में मिल रहा है। तो इसी तरीके से आपको भी जो है हर एक सब्जेक्ट में आपको अराउंड इसी तरीके से गैप मिलेंगे टर्म टू के एग्जाम में, यानी कि किसी सब्जेक्ट में दो मिल सकता है तो किसी में तीन मिल सकता है। इसी तरीके से आपको गैप देखने को मिलेंगे। तो मैं आगे भी बढ़ता हूँ, जैसे कि मैथ सब्जेक्ट का देख लेता हूँ। तो मैथ के बाद जो है इनका ज्योग्राफी का एग्जाम है, तो मैथ में भी आप लोग देख सकते हैं मैथ तीन तारीख का एग्जाम है। तो उसके बाद जो है ज्योग्राफी जो है पाँच तारीख को है, यानी कि एक दिन का गैप यहाँ पे मिल रहा है। तो एक दो दिन का जो है तीन दिन का गैप, इसी तरीके से मैक्सिमम आपको गैप यहाँ पे मिलने वाले हैं। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये क्लास टेन के बच्चों का जो है यहाँ पे date sheet है और इससे काफ़ी बड़ा अंदाजा जो है आपको यहाँ पे मिल जाएगा कि आपके टर्म टू का एग्जामिनेशन का जो शेड्यूल होगा उसमें आपको कितना गैप मिल सकता है। तो अभी इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इसी तरीके से सारी अपडेट मैं आपको देता रहता हूँ। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए और फैला दीजिए स्कूल के ग्रुप में। तब तक के लिए जय हिंद।